Genius, यह नाप जैसे ही आप सुनते हैं तो आपके माइद में एक मित चल गोगा आनि आप सोचते होंगे कि Ingenius पर रोजगा है, Ingenius के पास Employment नहीं है बट ऐसा कुछ भी नहीं है, एक सर्वे के कॉर्डन यहाँ पर पता चला कि 55% Engineer है, वो Jobs ले लेते हैं, 45% को नहीं लेबाते हैं आप करेंगे कि यह तो बैड रेशो है, बट यहाँ पर अगर दूसरे सब्चेक्ट के comparison में देख रहा है जैसे जो Commerce से रेलेटेट रेते हैं या फिर Arts से रेलेटेट रेते हैं उस ब्रांचिस के जो भी स्टुडेंट से वो कहबा लिए, यानि के वो 15-20% यह लेबाते हैं तो यह जो एक रेशो है ना बहुत चाला डिफरेंस के रिट करता है बाकि जो इंजीनियर्स करते हैं वो पढ़ते हैं तो उनका रेजयन में चोप नहीं मता है इस विडिO में आपको एसे सहात इंजीनियर्स के बारे मैं बताउँगा जिघनों ने हमारे जिन्दगी को बहुत ही अच्छी तरह कैसे चेंज कर दिया अगर वो नहीं होते तो हो सकता है कि हम लोग आज यहां पर नाव होते हैं तो ऐसे ही साथ इंजीनियर्स जिनके बारे में मैं आपसे बात करमें इस वीडियो में और मैं ऐसी उनिवर्सिटी के बारे मैं आपको बताने वाला हूँ अगरे मैंचेस्टर में एक उनिवर्सिटी है वोल्टन उस उनिवर्सिटी में क्या होता है कि बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स किये गए पहले के जमाने में किये गए और अभी भी किये जाते हैं तो वहां भी इतना प्राइप्टिकल वर्क है कि वहां पर आए दिन कुछ ना कुछ inventions होते रहते हैं वहां से related, बहुत सारे inventors, उन में से जो मैंने इन 7 inventors को रखे हैं, वो कुछ Bolton University के ही है, तो Bolton University बहुत अच्छे-च्छे projects पर work करता है, students उसके work करते हैं, बहुत अच्छे result वहां से आता है, बहुत करती हैं, सबसे फर्स्ट मिंबर के यहां पर engineer की, इसका नाम था George Stevenson, इनको father of Ray में भी कहा गया है, पहले क्या होता था कि हमें कहीं एक सगे से दूसरी जगे कर चाहना हो, तो हमें क्या यूज करना मड़ता था, हमें यहां पर animals की यूज करते थे, वह थोड़ा सा time चाहता लेता था, लेकिन यहां पर क्या क George Stevens ने, उनने मेहनत कितने की, आपको यह चीज आप चाहने के आपको बहुत अलह रहा है, उनने 1814 में अपने घर की वर्क्शॉप में उसको design किया, और फाइनली आठ साल की मेहनत के बाद 1822 में उनका पहला बिना animals से चलने वाला बुचराया, जो की railway track को पर run करता था, तो यह जो है ना बहुत बढ़ी हो, आपको पता है कि railway में हमारी life कितनी easy खरती है, traveling के लिए, तो इसलिए George Stevens सब का नाम सबसे पहले नमर के आता है, तो हम बात करते हैं second number, father of mechanical engineer कहते हैं, किसको chance what, chance what को father of mechanical engineer कहा जाता है, अब उसके पीछे का reason क्या है, पहले जमाने में क्या हो कि steam का use करके, हम आपको पता है कि steam engine को run गया जाता है, steam को use करके, बट वहाँ पर क्या हो रहा था, कि steam engine run होता था, तो पहले क्या था कि steam engine में हम water को heat करते थे, वो steam बनता था, अब वो steam चाहती थी, तो उस steam को क्या करते थे, कि फिर उसको पूरा ठंडा बनने के लिए होता था कि बहुत ज्यादे amount of energy based करते है, कि बहुत सारा coil-up, बारवाड जमान चलाना पड़ रहा था, और इस चीस से बहुत ज्यादे loss हो रहा था, time कभी बहुत ज्यादे loss हो रहा था, तो यहाँ पर James Ward ने क्या किया कि एक, उसी जो भी वहाँ पर setup था, उस setup में उनने एक condenser की खोच करें, condenser की खोच करें, condenser की खोच करें, condenser को लगाया, और condenser ने क्या किया कि, steam engine की efficiency को, यानि कि जो उसकी power उसको बहुत जादा बढ़ा था, तब ही से बहुत जादा changes आए, और जो भी वही से हमारा क्या होगा, कि industrial revolution चाली होगा, इसकी बज़े से James Ward की वज़े और मैं आपको इस चीज़ और बता दू कि, आपको पता है कि power unit watt होती है न, है न, तो आपको पता है, तो यह जो power unit watt आई है, वो James Ward के यहाँ पर last name से ही derived की गई है, ठीके, आपको हम बात करते हैं, तीसरे नुमर पर, Nicola Tesla, यह नाम किसमें नहीं सुना होगा, AC और DC की जो व आपको बताना चाहिए, एक आपनी course नहीं होगा, talent matter करता है, यह पर डिगरी नहीं होगा, निकोला टैसला ने engineering और physics है, उनका इतना साथे strong था, कि उन्हें पढ़ाई थो की, पर कभी भी उन्होंने degree नहीं लेगी हुए, एक पर्तिकुलर इंचिनियर फिजिक्स से related field से हू आपको पता है कि उनके ऐसे inventions थे, अगर वो बात अलगी कि वहाँ पर इंवेस्ट नहीं किया गया, पैसा अगर इंवेस्ट किया जाता तो हो सकता है कि अभी हम जो electricity इसको use कर रहे है, free में use कर रहे होता है, ऐसा कहा जाता है, ठीक है, बात करते है number 4 की, Rudolph diesel, देखें, आपने और भी जरूरी ट्रेनों में diesel engine चलते हैं, जो भी हमारे internal combustion engine यानि कि जो हमारे cars चलते हैं, बाइस सबी के अपर, इने internal combustion engine के अपर वर की, 4 साथ, 1893 से 1897 तक इने इतने failures लेगे, कई बाद तक explosions हो गया, फट लेए, उसके बाद भी ने चार साथ के मैनत के बाद, finally diesel engine, internal combustion engine बन और इससे आपको पता है कि कितनी life हमारे easy भी है, अब बात यहां पर आती है, कि radar diesel ने इसा क्यों किया, वह भी तो छोड़ सकते हैं, जब हमारे बहुत सर फैलर्स हो, तो उनका concept लिए था, कि जब उन्होंने steam engine को देखा, तो हमारे देखा कि 90% energy, जो हमारे 90% power, energy, बेस्ट ह तो उनने ऐसा सोचा कि क्योंना steam engine को replace करके और एक diesel से चलने वाला, petrol से चलने वाला engine कि आपको बहुत वर्क करने के पादे, आप डेसल एंचन लेके आए, और इंटर्नल कमभशन भी कह सकते हैं, वो लेके आए थे, नमर 5, Charles Babbage, यह नाम आप सुने नहीं सुने, मैंने तो चार्ल्स वाबश करें आपने नाम नहीं सुने हैं, तो हो सकता है कि आप किसी का भी नाम नहीं बता हो, Charles Babbage दो थे father of mechanical computer को नहीं का जागा, मतलब उनने concept दिया computer का, कि किस तरिके से हम computer का use करें, बट वो mechanical था, ठीक है, उसका result थोड़ा time लेता था, two days, one and half days, ऐसे ऐसे time को लेके वो a result देता था, बट ठीक है, उस time पे जो नहीं invent किया था, mechanical computer, उनने पूरी तरीके से changes ला दिया, उसके पाद उसी में inventions होते था, आज के जबान, आज के technology आप देख सकते हैं कि क्या है, बट हा, Charles Babbage को यहां पे father कहा जाता है, computer का, बात कुरती 6, अब आगया नाम य Thomas Edison जो थे, वो क्या करते थे, कि उन्हें ने जब परिफ का invention के थे, वो बहुत जाता है, Thomas अपा ऐसा नहीं कि, जो आप electricity के वार होते हैं, उससे कुछ उनकी उराईयां हुई, बट उन्होंने भी बहुत ऐसे inventions दिये, जो बहुत जादा वार होते हैं, लेकिन जो Edison ने invention दिया हमें light bulb का, फिलामेंट वाले बलफ होते हैं, उसका उन्होंने invention किया, और उन्होंने inventions एप्रोक्स thousand times उन्होंने इसका experiment के, इतने failure में तो कोई भी इंसान करना चुमा दे रहा, बट वो लगे रहे हैं, इंडिकेशन से उन्होंने बनाया है बलफ, और जब उनका बलफ हो बन जो भी generators है, वो electricity produce करते थे, तो इन्होंने आपने बलफ को ज़राने के लिए, जब उनका experiment successful हुआ, तो अमेरिका में इन्होंने शुरू में 1921 जो घर थे हैं, उस society में, उनको light देने का हैं पर contact लिया, और उन्होंने वहां तक light सभी को provide कि, वो जो थे addition थे, वो सबसे पहले इन्सान थे, चिभू ने electricity को as a business use किया था, ठीकिए, वहीं से क्या हो कि आगे बड़े, बिट आपको बता है कि DC करेंट जो होता है, वो बहुत चारे दूर तक transmit नहीं हो बाता है, यह सबसे बड़ा रिजा है कि AC ने DC को replace कर दिया, यानि addition ने बहुत मेहनत किया, बहुत ता इसा नहीं होता था, उसको एक बार बना के और दूर तक transmit कर सकते थे, बड़, DC करेंटी साथ ऐसा कुछ भी नहीं था, उसको बहुत जादा, क्योंकि वह एक vertical line of flow होता था, और इससे जो भी बहुत जादा wire के अंदर resistance होता था, उससे उचार दूर तक नहीं जा पाता था, इस बात को छोड़ते हैं, पर हम आगे आते हैं, काल बैंस के, काल बैंस है क्लेसे scientist है, automobile scientist है, automobile engineer कह सकते हैं, तो उन्होंने क्या किया कि, सबसे पहले जो है, पहले भी बना था यहां पर automobile engine, पर उसको practically कौन लेकिया है, काल बैंस में, काल बैंस ने 1885 में practically motor wagon करके, three wheeler करके, three wheels में कौन लेकिया है, काल बैंस लेकिया, three wheel में motor wagon नाम की, एक गाड़ी लेकिया है, याने कि, वहीं carriage कह सकते है, three wheels, but उसके पाद, उन्होंने क्या किया है, कि अपना दिवाग तोड़ा से ड़़ाया, और 1886 में, उस गाड़ी का, जो motor wagon carriage था, उसका यहां पर उन्होंने patent ल सालगी और बहुत जागा successful है, तो इस वीडियो में मैं आपसे कुछ ऐसे ही साथ amazing scientist के बारे में discuss किया, चाहिना, मानी life को change करती है, आई हो आपको वीडियो में मचाया है, और वीडियो में मचाया है, तो वीडियो को like और चाहिन को subscribe करते है, ताकि में और ऐसे ही case study से वीड आई है, और वीडियो